हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी बेहतर होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी बेहतर ढंग से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम देखेंगे class twelfth biology NCERT chapter 12 में आज की इस वीडियो में देखेंगे चैप्टर 12 के जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं। तो आइए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, अनुवांशिक अभियांत्रिकी में सहायक होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एमआरएनए। देखिए एकल सूत्री डीएनए तो अनुवांशिक अभियांत्रिकी में इसकी कोई सहायता नहीं होती, ना ही द्विसूत्री डीएनए की, ना ही आरएनए खंड की। तो राइट आंसर क्या है यहाँ पे, एमआरएनए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयोग होता है। तो देखिए अनुवांशिक अभियांत्रिकी में किसका प्रयोग होता है, तो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस का यूज होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा बैक्टीरिया जो है वो जेनेटिक इंजीनियरिंग में अधिकतर उपयोग होता है। तो कौन सा बैक्टीरिया का यूज जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग में होता है, तो एस्चेरिचिया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या है, करेक्ट है, एस्चेरिचिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन क्लोनिंग में कौन सा एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए वाहक की तरह उपयोग होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे प्लाज्मिड जो होता है, तो यह जीन क्लोनिंग में एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल अथवा वाहक की तरह जो है कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे प्लाज्मिड जो है करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोसोम क्या है, हाइब्रिडोसोम। देखिए हाइब्रिडोसोम क्या है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, हाइब्रिड कल्चर है। एक क्या है, एक हाइब्रिड कल्चर होता है हाइब्रिडोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैक्सीन जो हमारी रक्षा निम्न रोगों से नहीं कर सकते हैं। देखिए ऐसे कौन किसके वैक्सीन है जो कि रोगों से हमारी रक्षा नहीं कर सकते हैं। तो देखिए जो मलेरिया रोग का विषाणु होता है यह रोगों से लक्षण नहीं कर सकता है। तो ये जो वैक्सीन होती है मुख्य रूप से ये मलेरिया पर प्रभाव उत्पन्न नहीं कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्यूमुलिन है। देखिए ह्यूमुलिन क्या है, पहला ऑप्शन दिया गया है काइटिन का एक प्रकार, या दूसरा ऑप्शन है नया पाचक एंजाइम है, तीसरा ऑप्शन दिया गया है शक्तिशाली प्रतिजैविक है, या चौथा ऑप्शन है मानव इंसुलिन है। तो ह्यूमुलिन क्या होता है, एक प्रकार का काइटिन का एक प्रकार होता है। क्या होता है, एक काइटिन का एक प्रकार होता है। तो ह्यूमुलिन क्या है, काइटिन का एक प्रकार होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव हथियार के रूप में प्रयुक्त नहीं होता है। तो देखिए जैव हथियार के रूप में किसका प्रयुक्त नहीं होता, तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस का। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। क्या है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुपर बग कहते हैं। देखिए सुपर बग किसको कहते हैं, पहला ऑप्शन दिया गया स्यूडोमोनास प्यूटिडा को, दूसरा ऑप्शन है जेंथोमोनास सिट्री, तीसरा ऑप्शन दिया गया बैसिलस एंथ्रोसिस, और चौथा ऑप्शन है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनाई। तो देखिए यहाँ पे जो स्यूडोमोनास प्यूरी, प्यूरिटा है, इसी को प्यूटिडा, इसी को क्या कहा जाता है, सुपरबग कहते हैं। किसको कहते हैं, स्यूडोमोनास प्यूटिडा को ही हम क्या कहते हैं, सुपरबग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव डकैती के शिकार पौधे हैं।
ऐसे पौधे बताना है जो कि जैव डकैती के शिकार हुए पौधे हैं। तो पहला ऑप्शन दिया गया है नीम, दूसरा ऑप्शन है बासमती चावल, तीसरा ऑप्शन है हल्दी और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखिए यहाँ पे नीम, हल्दी और बासमती चावल ये सभी के सभी जो है जैव डकैती के शिकार हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है उपरोक्त सभी, ये क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंधत्व निवारण हेतु उपयोगी फसल है। तो देखिए अंधत्व के निवारण हेतु उपयोगी फसल कौन सी होती है? तो गोल्डन राइस। गोल्डन राइस में विटामिन ए की पर्याप्त मात्रा होती है जो कि अंधत्व निवारण में प्रमुख उपयोगी होती है। और चूंकि हमको पता है कि विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है, यानी देखने में स्पष्ट दिखने में समस्या आने लगती है, तो इस प्रकार से गोल्डन राइस जो है ये प्रमुख रूप से इसमें विटामिन ए की मात्रा पाई जाती है। क्योंकि विटामिन ए की कमी से ही क्या होता है, रतौंधी रोग होता है, जिस कारण से आंखों में दिखना जो है लगभग लगभग अच्छे से बंद हो जाता है। तो इस प्रकार गोल्डन राइस जो है इसके निवारण में प्रमुख उपयोगी फसल कहलाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे गोल्डन राइस जो है करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनहरे चावल में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो हमने इसके पहले ही आपको बता चुका है कि जो गोल्डन राइस होती है इसमें कौन सा विटामिन प्रमुख मात्रा में पाया जाता है, तो vitamin A, option number A यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोपायरेसी संबंधित है। देखिए बायोपायरेसी किससे संबंधित होती है? तो जैव अणु अथवा जीन्स की खोज से संबंधित होती है। दूसरा है परंपरागत ज्ञान से, परंपरागत ज्ञान से, या हम कह सकते हैं तीसरा ऑप्शन है जैव अनुसंधान में, और चौथा ऑप्शन दिया गया यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये डी नंबर है, यहाँ पे बी हो गया है, तो यहाँ पे चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी, क्योंकि जो बायोपायरेसी संबंधित होती है वो इन सभी से संबंधित होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन कितनी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है? तो देखिए कोई भी इंसुलिन जो होता है यह दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है, यानी option number A is the correct. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्संयोजी डीएनए प्रौद्योगिकी द्वारा उत्पादित प्रथम मानव हार्मोन्स है। तो देखिए पुनर्संयोजी डीएनए प्रौद्योगिकी द्वारा, तो डीएनए प्रौद्योगिकी द्वारा उत्पादित प्रथम मानव हार्मोन्स कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B insulin. Insulin जो है पुनर्संयोजित डीएनए प्रौद्योगिकी द्वारा निर्मित प्रथम मानव हार्मोन्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव निर्मित अन्न है। तो देखिए मानव निर्मित अन्न कौन सा है, ट्रिटिकेल। ट्रिटिकेल क्या है, एक मानव निर्मित अन्न है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनेरा 64 और लर्मा रोजा 64 ए किस पादप की प्रजातियां हैं? ये किसकी प्रजातियां हैं? सोनेरा चौसठ और लर्मा रोजा चौसठ ए किस पादप की प्रजातियां हैं? तो इसका राइट आंसर क्या है, गेहूं की। यानी ये ट्रिटिकम एस्टिवम की क्या है, ये दोनों की दोनों या स्पीसीज या प्रजातियां हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवित जीवधारियों द्वारा उत्पन्न यौगिक कहलाता है। ऐसे यौगिक जो कि जीवित जीवधारियों द्वारा उत्पन्न होते हैं क्या कहलाते हैं, जैव अणु कहलाते हैं, यानी बायोमॉलिक्यूल कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, जैव अणु या बायोमॉलिक्यूल।
चलिए, जैविक पदार्थों के प्रयोग के लिए प्रशासकीय आज्ञा पत्र कहलाता है। तो देखिए, जैविक संसाधनों के लिए या जैविक पदार्थों के प्रयोग के लिए जो प्रशासकीय आज्ञा पत्र होता है वो क्या कहलाता है? जैव एकाधिकार कहलाता है, या इसी को हम क्या कहते हैं? बायोपोटेंट कहते हैं। तो इस प्रकार से इसको हम जैव एकाधिकार या बायोपोटेंट कहते हैं, जो कि एक जैविक अधिकार प्रदान करता है, जिसके द्वारा कंपनियां जो है अधिक मात्रा में लाभ कमाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोपायरेसी किससे संबंधित है? तो बायोपायरेसी किससे संबंधित है आपको बताना है। तो जैव एकाधिकार से। देखिए बायोपायरेसी किससे संबंधित है? तो जैव अणु तथा जीन्स की खोज से संबंधित होती है। किससे संबंधित है बायोपायरेसी? तो बायोपायरेसी संबंधित है जैव अणु तथा जीन्स की खोज से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम ट्रांसजेनिक फसल का नाम लिखिए। तो प्रथम ट्रांसजेनिक फसल कौन सी है? तंबाकू। तंबाकू जो है यह प्रथम ट्रांसजेनिक फसल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीटी कपास में स्थानांतरित कीट रोधी प्रति कीट रोधी प्रोटीन का नाम बताना है। तो देखिए जो बीटी कॉटन है या बीटी कपास है उसमें स्थानांतरित कीट रोधी प्रोटीन का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या है? क्राई प्रोटीन। क्राई प्रोटीन जो है बीटी कपास में स्थानांतरित होने वाली कीट रोधी प्रोटीन होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनआईएफ जीन किस सूक्ष्म जीव में पाए जाते हैं? तो यह किसमें पाए जाते हैं? राइजोबियम नामक सूक्ष्म जीव में पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक महत्वपूर्ण कीटनाशक का नाम बताना है। तो देखिए बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो होता है यह प्रमुख रूप से यहाँ पे बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो है एक प्रमुख महत्वपूर्ण कीटनाशक पौधा होता है, या हम कह सकते हैं एक प्रमुख कीटनाशक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीटी विष जो है प्रोटीन किसके द्वारा उत्पन्न होता है? देखिए जो बीटी कॉटन या कीटनाशक जो विष होता है यह प्रोटीन किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर भी हो जाएगा बैसिलस थुरिंजिएंसिस। तो बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो है यह बीटी प्रोटीन के द्वारा उत्पादन होता है। वही एक महत्वपूर्ण कीटनाशक भी है यह क्या? बैसिलस थुरिंजिएंसिस। तो यह एक मुख्य रूप से कीटनाशक होता है जो कि बीसी बीटी बीस प्रोटीन का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस सी I D यानी सीनियर कंबाइंड इम्यूनो डिफिशियंसी यह क्या है? तो देखिए C S S C I D, S C I D क्या है? एक, एक वंशानुगत रोग होता है, यानी यह एक जेनेटिक डिसीज होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राइकोडर्मा का उपयोग किसके नियंत्रण में होता है? तो ट्राइकोडर्मा का उपयोग जो है वो कवक रोगों के जैव नियंत्रण में होता है। किसके नियंत्रण में? कवक रोगों के जैव नियंत्रण में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि वे जीव जो किसी दूसरे जीव से प्राप्त जीन को धारण करते हैं क्या कहलाते हैं? यानी ऐसे जीव जो किसी दूसरे जीव से प्राप्त जीन को धारण करते हैं वो ट्रांस जीव कहलाते हैं या ट्रांसजेनिक जीव कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्के में नरबंधता किसके कारण होती है? तो मक्के में जो नरबंधता होती है दोस्तों वो कोशिका द्रव्यीय अनुवांशिकता के कारण होती है। किसके कारण? कोशिका द्रव्यीय अनुवांशिकता के कारण होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लावर्स आर किसकी ट्रांसजेनिक किस्म है? तो देखिए फ्लावर्स आर जो होती है यह एक टमाटर की ट्रांसजेनिक किस्म है। तो राइट आंसर क्या है इसका? टमाटर या टमाटो या लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, स्टेम सेल किस प्रकार की जैविक कोशिकाएं हैं? तो जो स्टेम सेल होती है ये अविभेदित कोशिकाएं होती है। कैसी होती है? अविभेदित कोशिकाएं होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला ट्रांसजेनिक जंतु कब पेटेंट हुआ? यानी कब पेटेंट कराया गया पहले जंतु का, ट्रांसजेनिक जंतु का? तो इसका पहला पेटेंट कब हुआ? 1889 में, यानी अठारह में हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन की दोनों पेप्टाइड जो होते हैं चेन्स आपस में किसके द्वारा जुड़ी होती हैं? तो इंसुलिन की दोनों पेप्टाइड चेन्स जो हैं ये आपस में तीन सल्फाइड पुलों के द्वारा क्या होती है, जुड़ी रहती है। तो इस प्रकार दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने क्लास 12th Biology में चैप्टर 12 का जो भी इंपॉर्टेंट वस्तुनिष्ठ या एमसीक्यू क्वेश्चन है उसको और साथ ही साथ उसके आंसर आज की वीडियो में हमने आपको प्रोवाइड कराई। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दो, दो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिए, साथ ही साथ दोस्तों के बीच दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।